कांग्रेस पार्टी श्री राहुल गांधी श्रीमती सोनिया गांधी श्रीमती सोनिया गांधी कांग्रेस पार्टी कांग्रेस पार्टी।
Jan Tehelka देख रहे सभी दर्शकों को पंकज कुमार का नमस्कार। इस समय इंद्री ब्राह्मण धर्मशाला में कांग्रेस की जो एक मीटिंग चल रही है, मीटिंग संगठन के विस्तार को लेकर के जो आज मीटिंग की गई है, क्या कुछ इस मीटिंग में निकलकर सामने आएगा और किस किस की जो जिम्मेदारी है संगठन में वो लगाई जा रही है, उसी को लेकर के बातचीत करने का प्रयास करेंगे। तमाम इस समय इंद्री हल्के के इस समय आप देख सकते हैं कांग्रेस के कार्यकर्ता और नेता इस समय यहाँ पर पहुंचे हुए हैं। मीटिंग यहाँ पर की जा रही है इंद्री ब्राह्मण धर्मशाला में और इस समय जो प्रभारी हैं दीपक मान, वह यहाँ पर पहुंचे हैं प्रभारी। क्या कुछ इस संगठन का विस्तार किया गया, किस किस को जिम्मेदारियां दी गई है, ये सब दिखाने का आपको और बताने का प्रयास किया जा रहा है। तमाम कांग्रेस के कार्यकर्ता और नेता इस समय इंद्री ब्राह्मण धर्मशाला में पहुंचे हैं। मान साहब, क्या कुछ कहेंगे, आज क्या मीटिंग की गई थी?
ये जो आज की मीटिंग थी ये संगठन निर्माण के लिए थी। हम इस इंद्री ब्लॉक जो पूरा सॉरी हमारा हल्का है उसको चार ब्लॉक्स में बांट रहे हैं और उन ब्लॉक्स को हम हर ब्लॉक को दो मंडल में, हमारे चार ब्लॉक और आठ मंडल होंगे और उसकी एक पूरी कार्यकारिणी बनेगी। और इस संगठन निर्माण में जितनी हमारी छत्तीस बरादरियां हैं सबको रखा जाएगा, चाहे वो अपने पंजाबी हैं, रोड हैं, जाट हैं, ब्राह्मण हैं, ओबीसी समाज से कश्यप हैं, पाल हैं, सैनी हैं, सारे जोगी समाज है, सब लोगों को एससी समाज से, चाहे वो वाल्मीकि हैं, चाहे चाहे वो चमार जाति से हैं, सबको इस संगठन में उनकी क्षमता के हिसाब से जगह दी जाएगी।
कांग्रेस की अगर बात करें तो कहीं ना कहीं संगठन को लेकर के देरी हो रही है।
कुछ कारणवश Haryana में संगठन नहीं बन पाया, पर हम पिछले दो महीने से प्रयास कर रहे हैं और संगठन बनाने के लिए हम ग्राउंड पे जाके, धरातल पे जाके वर्कर्स को मिल रहे हैं, उनकी राय के हिसाब से वह उन संगठन को मजबूत कर रहे हैं। कोई खाना पूर्ति वाला काम नहीं है, ये संगठन लोगों के बीच रह के बनेगा।
कहीं ना कहीं संगठन मजबूत आप बता रहे हैं, ये 2024 को लेकर के भी इस संगठन को तैयार जिम्मेदारियां दी जा रही है।
बिल्कुल 2024 का जो इलेक्शन है लोकसभा का वो आने वाला है। इलेक्शन का दौर चल रहा है, इलेक्शन का मौसम है। संगठन को इसीलिए बनाना है कि ताकि हम लोग ब्लॉक मंडल सेक्टर स्तर पे जाके संगठन बनाएं, ताकि हम बूथ स्तर तक अपनी पार्टी को मजबूत कर सकें और कांग्रेस पार्टी को Haryana में जिता सकें।
बीजेपी की अगर बात करें, जिस तरीके विकसित भारत यात्रा वो कर रही है, कांग्रेस भी इस तरीके का कोई कार्यक्रम करेगी?
हमने उनसे पहले भारत जोड़ो यात्रा कर ली है।
कांग्रेस पार्टी ने आपने देखा होगा पिछले साल कन्याकुमारी से कश्मीर राहुल गांधी जी ने यात्रा की, जिसमें करोड़ों की कदार में उनसे वर्कर, चाहे वो किसान थे, चाहे वो फिशरमैन थे, चाहे वो नौजवान थे, चाहे वो कोई काम करने वाला आदमी है, सब लोग उनसे मिले और उनके साथ चले।
गांव-गांव जा रहे हैं आप, कैसा समर्थन लोगों का मिल रहा है कांग्रेस पार्टी के?
कांग्रेस पार्टी के प्रति पूरा कार्यकर्ता में जोश है, कार्यकर्ता बाहर निकल के आ रहा है। आप ये देखिए साथी, एक मैसेज किया था हमने, वो साथी आए हैं और लोग कांग्रेस पार्टी को कार्यकर्ता जो मजबूती से जिताना चाहता है और ये लोगों में बहुत उत्साह है। और जो हताश है आज इस पूरे Haryana में, चाहे वो नौजवान है, चाहे किसान है, चाहे महिला है, जो ये बीजेपी की नीतियों से हताश है, उसका जवाब 2024 में भी और आने वाली विधानसभा में भी कांग्रेस पार्टी का कार्यकर्ता उनको देगा।
खट्टर सरकार तो ये दावा कर रही है कि हम हर वर्ग के लिए काम कर रहे हैं, क्या मानते हैं आप?
अगर वो काम करते ना तो उनके जो प्रधानमंत्री अपनी जुबान बोलते हैं कि इस देश में 80 करोड़ लोग गरीब हैं और किसानों के लिए काम करते तो वहाँ एक साल किसान बॉर्डर पे मत बैठता और 700 किसान शहीद ना होते। वो कैसे काम कर रहे हैं सबको पता है, गुजरात से लाते हैं यूथ को और यहाँ नौकरियाँ देती हैं। क्या बात भाई, खट्टर साहब को मैं ही पूछ लेता हूँ इन जन लोगों के विचार से, क्या बात यहाँ Haryana में यूथ नहीं है, Haryana में पढ़े लिखे लोग नहीं है? आपने आज पूरे देश में सबसे ज़्यादा बेरोजगारी Haryana में है।
बिना खर्ची पर्ची की बात करते हैं।
वो उनका स्टाइल है, सबको पता है वो क्या करते हैं। ये वो पुराने वाले खट्टर साहब नहीं है, अब इनकी गाड़ियों का काफिला देख के आपको पता चल जाएगा।
2024 में बात कर रहे हैं कि भारी बहुमत से जो बीजेपी है वो अपनी सरकार बनाएगी तीसरी बार।
देखिए ये लोकतंत्र है, ये लोकतंत्र है, लोग तय करेंगे कौन देश को चलाएगा। पहले भी हमारी सरकारें रही हैं, हमारी पार्टी सबसे पुरानी पार्टी है। 28 को आप लोगों को पता है एक सौ अठतीस साल हमारी पार्टी को हो जाएंगे। हम वो पार्टी हैं जिसने देश को आज़ाद करवाया है, जिसने सुई से लेके जहाज इस देश में बनाया। ये तो अब आए हैं, उन्नीस सौ पचासी से आए हैं, इनको तीस साल हुए हैं अभी आए।
तो कब तक संगठन जो है उसकी जो मजबूती मिलेगी और कब तक उनके नाम?
बहुत जल्दी संगठन बनने वाला है, जो आखिरी चरण पे ये काम चल रहा है। बाकी आप देखोगे हर पूरे Haryana में हमारी टीम्स हैं। करनाल ज़िले में चाहे आप घरौंडा देख लो, करनाल देख लो, इंद्री देख लो, नीलोखड़ी देख लो, पूरा पेपर वर्क हो चुका है। और कुछ जो साथी हैं एक बार फिर से उनकी राय ली जा रही है और लोगों की राय से ये संगठन बनेगा।
लोकसभा की अगर बात करें तो 10 सीटों में से कितनी कांग्रेस जो है अपने खाते में डालेगी?
दस की दस जीतेंगे हम तो, दस की दस सीटें जीतेंगे।
तो देख सकते हैं इस समय कांग्रेस की जो है वो अहम मीटिंग हुई, जिसमें संगठन को लेकर के तैयारियां की जा रही हैं, संगठन को मजबूत करने को लेकर के तैयारियां की जा रही हैं। तमाम इस समय कांग्रेस के कार्यकर्ता और नेता इस समय मौके पर हैं। करम सिंह खानपुर जी से एक बार जान लेते हैं, क्या कैसा लग रहा है संगठन को लेकर के कहीं ना कहीं डिले हो रहा था और अब जो है संगठन को तैयारियां दी जा रही है, मजबूत कर रहे हैं।
अब पार्टी हाईकमान की तरफ से अब सख्त आदेश हैं और हमारे प्रभारी प्रदीप मान जी यहाँ पर दो तीन मीटिंगें कर चुके हैं और आज भी एक मीटिंग इनके आदेश अनुसार यहाँ पर आए हैं। सभी कार्यकर्ता और नेतागण यहाँ पर पहुँचे हुए हैं और इन आज मेरा ख्याल का हम फाइनल करके इसको छोड़ेंगे और जिनको तीस तारीख तक का टाइम दिया गया है कि फाइनल हो जाएगा। और मैं एक अपने हलका वासियों को एक और सूचना देना चाहता हूँ। एक तारीख को हमारी कांग्रेस की वर्कर मीटिंग है करनाल में, जिसमें माननीय हुड्डा साहब और हमारे Haryana के अध्यक्ष उदय भान जी शिरकत करेंगे। और सभी साथियों से मेरा निवेदन है, हलका वासियों से, वर्करों से और सभी से कि ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में करनाल जो एक ऑडिटोरियम है उसमें पहुंचने का कष्ट करें। एक तारीख
करनाल को तो करनाल को भी जो मीटिंग है वो कुछ नार सिंह संधू जी क्या कुछ कहेंगे?
करनाल।
आज इंद्री पहुंचे, संगठन की मीटिंग हुई, क्या कुछ कहेंगे इसको लेकर?
देखिए, हमारे बीच में हमारे जो प्रभारी हैं उन्होंने आपको विस्तार से सारी बातें बता दी हैं, लेकिन जिस तरीके से हमारे प्रभारी जी लगे हुए हैं, मैं समझता हूं कि बहुत ही जल्द कार्यकारिणी प्रदेश के अंदर गठित हो जाएगी और हमारे ज़िले के अंदर भी बहुत ही जल्द कार्यकारिणी का गठन होने जा रहा है। तो इसको लेके आज सभी साथी यहाँ इकट्ठे हुए हैं और उस पर चर्चा कर रहे हैं। जल्दी से जल्दी इसको एक बनाने पे पूरा का पूरा जोर दिया जा रहा है।
संगठन को लेकर के भी आप लोगों ने कोई सुझाव दिए हैं ताकि वो जल्द से जल्द मजबूत हो सके संगठन?
हाँ, जैसे जैसे प्रभारी ने हमसे सुझाव मांगे हैं, हमने उनको सभी ने अपने अपने सुझाव दिए हैं और प्रभारी जी ने उनको बड़े विस्तार से सुना है और उस पर प्रभारी जी अपना जो उस पर कार्य कर रहे हैं वो करेंगे।
संगठन को लेकर के मजबूती की जा रही है, 2024 की को लेकर के भी कमर कसी जा रही है।
बिल्कुल बिल्कुल, 2024 का चुनाव जो बिल्कुल सर पे है और उसके लिए भी पूरी तैयारियों में लगे हुए हैं और जैसा निर्देश हाईकमांड का या जैसे हमारे प्रभारी जी देंगे, सभी साथी उसका पालन करेंगे।
बिल्कुल, सभी साथी पालन करेंगे। अंग्रेज सिंह जी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। अंग्रेज सिंह जी क्या कुछ कहेंगे, आज मीटिंग हुई कांग्रेस की?
वैसे तो विस्तार में बता ही दिया, हमारे प्रभारी जी हैं मान साहब, प्रदीप मान जी, उन्होंने बता ही दिया भाई हल्के में चार ब्लॉक अध्यक्ष और आठ मंडल अध्यक्ष हम तुरंत प्रभाव से बढ़ाने जा रहे हैं। सारे वर्करों की, सारे हल्के इंद्री हल्के के नेताओं की सलाह लेके जो भी है उस हिसाब से जबकि सबकी सलाह मशवरा में काम करेंगे और इनको आज बना के पूरा कर देंगे। तीस तारीख तक टाइम है और आज इनके पूरे हल्के के नेता आए हैं सभी और वर्कर आए हैं, सबका यहाँ पहुँचने में धन्यवाद करता हूँ। और उसके बाद हुड्डा साहब आएंगे एक तारीख को करनाल, तो सभी करनाल डिस्ट्रिक्ट के आपके चैनल के माध्यम से कहना चाहता हूँ कि सभी वर्कर और हल्के के नेता जितने भी हैं सभी वहाँ करनाल पहुँचे। जय हिंद, जय भारत।
तो मडान साहब क्या कुछ कहेंगे? ओमपाल मडान जी, आज संगठन को लेकर के विचार विमर्श किया गया, लगता है मजबूती मिलेगी कांग्रेस को?
हाँ बिल्कुल मजबूती तो मिलेगी। बूथ स्तर तक लेकर ब्लॉक स्तर तक आज ये बना दिए जाएंगे और बहुत जल्दी अपनी कार्यकारिणी काम करना शुरू कर देगी।
कैसी विचारधारा देखने को मिल रही है इंद्री की अगर बात करें तो लोगों में कैसी विचारधारा?
देखिए, लोगों का तो जो सुझाव है ना, रुझान है तो कांग्रेस के साइड में है, क्योंकि बीजेपी में भी थोड़े दिन तक सुगबुगाहट शुरू होगी और जल्दी इसका कोई और नक्शा देखने को मिलेगा।
गुटबाजी को लेकर के कुछ कहेंगे जिस तरह बताया जा रहा है कि सरकार जो है बता रही है कि कांग्रेस में गुटबाजी है।
बीजेपी की गुटबाजी गिनियो कितनी है और होंगी कितनी, ये दूसरों के उड़ी तो उंगली उठावा, एक उंगली में आप उड़ी करूंगा, तीन मेरी उड़ी होंगी। अपने वाली गुटबाजी ये देखियो क्या हाल होगा। बहुत जल्दी इनकी स्थिति खराब होने वाली हो रही। और एक ताज़ा ही इन्होंने ये जो खिलाड़ियों वाला मामला कराया था और कुश्ती संघ को आज सस्पेंड कराया। हम चाहते हैं कुश्ती संघ को बर्खास्त किया जाए बिल्कुल, और प्रॉपर तरीके से जो नॉर्म इसके बना उसके हिसाब से इसका चुनाव कराया जाए।
चुनाव कराया जाए। जगमाल सिंह संधू जी क्या कुछ कहेंगे, आज इंद्री पहुंचे कांग्रेस की मीटिंग,
आज हमारे इंद्रिय जो प्रभारी हैं कांग्रेस पार्टी के प्रदीप मान जी, वो आए हैं, संगठन के बारे में विचार विमर्श किया है। सभी कार्यकर्ताओं ने अपने उनके सुझाव दिए हैं और ये अपनी रिपोर्ट बना करके हाईकमान को देंगे और जल्द ही इसकी घोषणा हो जाएगी।
लोगों में कैसा उत्साह देखने को मिला?
हाँ, लोगों में उत्साह है और हमारा यही उद्देश्य है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को संगठन के साथ जोड़ना है ताकि आने वाले समय में एक मजबूत पार्टी बनकर के उभरे और आने वाले समय कांग्रेस पार्टी को और चुनाव जिताने के लिए ये सब किया जा रहा है।
बिल्कुल, कुछ कहेंगे, आज मीटिंग थी कांग्रेस की, क्या मीटिंग थी?
आज संगठन के बारे में सबसे पहले तो मैं Jan Tehelka का धन्यवाद करता हूँ, जो समय समय पर आवाज़ उठाता रहता है। और आज जो इसके संगठन के बारे में मीटिंग थी, आज जो हमारे प्रदीप मान है, जो हमारे हलके के प्रभारी है और ऑब्जर्वर है, वह संगठन बनाने के लिए आए थे। और संगठन बनाने में आज चार इसमें ब्लॉक बनेंगे, आठ इसमें मंडल बनेंगे, सभी जातियों को इसमें प्रोत्साहन दिया जाएगा, सभी जातियों को शामिल किया जाएगा। को
तो जिम्मेदारियां दे दी गई हैं?
नहीं, अभी तो संगठन के बनाने के इसमें नाम लिखे दे रहे हैं, एक दो दो चार दिन में संगठन की सभी के नाम लिखे जाएंगे, उसके बाद सभी को जिम्मेदारियाँ दी जाएंगी।
धन्यवाद। इस समय हमारे साथ कांग्रेस के कार्यकर्ता और नेता इस समय थे जो आज संगठन को लेकर के एक मीटिंग की गई इंद्री ब्राह्मण धर्मशाला में, जिसमें कांग्रेस के तमाम कार्यकर्ता और नेता इस समय यहाँ पर पहुंचे हुए हैं और संगठन को मजबूत करने को लेकर के इस समय विचार विमर्श किया गया। कब तक ये संगठन मजबूत होगा और कब तक जो है लोगों के बीच जा कर के ये कांग्रेस अपनी विचारधारा बताएगी और 2024 को लेकर के जो जो चुनाव है उसमें किस तरह की प्रक्रिया कांग्रेस की रहेगी, ये तो आने वाला वक्त बता रहेगा। लेकिन इस समय कांग्रेस हर तरीके से जो है संगठन को मजबूत करने को लेकर के तैयारियां कर रही है। तो आप हमारे साथ बने रहें, खबरों को लाइक और शेयर करते रहें। मैं अपने सहयोगी के साथ इस समय इंद्री से पंकज कुमार।